कोतवाली थाने की पुलिस ने धोखाधड़ी, मारपीट व धमकी देने वाले अभियुक्त को गिरफ्तार किया है, जिसके संबंध में कोतवाली थाना प्रभारी रणधीर मिश्रा ने बताया कि मुखबिर की सूचना पर एक अभियुक्त को गिरफ्तार किया गया है, जिसकी पहचान रामू चौहान पुत्र स्वर्गीय शेर सिंह चौहान निवासी राम गुलाम टोला वार्ड नंबर 10 थाना कोतवाली जनपद देवरिया के रूप में हुई है। कोतवाली थाना प्रभारी ने बताया कि अभियुक्त रामू चौहान अपने दो अन्य साथियों के साथ वादनी मुकदमा को जमीन देने के लिए नौ लाख पंचानवे हजार रुपये लिया तथा फर्जी जमीन बैनामा कर दिया, जिससे वादिनी को कब्जा न मिलने पर रुपए वापस न करना तथा वादिनी व उसके पति को मारपीट कर गाली गुप्ता देकर जान माल की धमकी देने के संबंध में पंजीकृत कराया गया था, जिसको देखते हुए अभियुक्त को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया है। गिरफ्तार करने वाली पुलिस टीम में कोतवाली थाना प्रभारी रणधीर कुमार मिश्रा, हेड कांस्टेबल प्रदीप कुमार सिंह शामिल रहे।